नमस्कार दोस्तों एक बार फिर से आपका स्वागत है हमारे चैनल में आज हम आपको बताने वाले हैं 20 ऐसे हेल्थ टिप्स जो आपकी सेहत को दुरुस्त कर देंगे जी हाँ अगर आप एक्स्ट्रा वजन कम करना चाहते हैं और पूरे दिन एक्टिव रहना चाहते हैं तो दिन भर में इन 20 टिप्स का द्यान रखिए दरसल डाइट से जुड़ी कुछ छोटी छोटी बाते हम द्यान नहीं रख पाते रोजाना खूब सारा पानी पिए और कैलोरी फ्री चीजे खाएं सुबह सुबह ब्रेकफास्ट जरूर करें ब्रेकफास्ट ने करने से कई प्रकार की बिमारिया हो जाती हैं रात के स्नेक्स को लेतिस में थोड़ा चूजी बने जी हां घल्दी स्नेक्स लें दिन भर में थोड़ थोड़ा कुछ कुछ कम कैलोरी का खाते रहें खाने के बीच लंबा गैप नहीं होना चाहिए कोशिश करें कि आपके खाने में प्रोटीन की मात्रा बरपूर हो खाने में मसालेदार चीजों का कम से कम परियोग करें खाने के दुरान लाल, हरे और संत्री चीजों को जरू खाएं खाने में यदि आप रंग बिरंगी चीजे खाते हैं तो आपके लिए बहुत ज़्यदा फाइदे मन्द होता है यदि आप वजन कम करना चाहते हैं तो खाने में नमक की मातरा को कम कर दें वजन कम करना है तो रोज खाना खाने से पहले कम कैलोरी वाला वेजिटेबल सूप जरूर लें इससे 20 फीजदी कम कैलोरी कंजूम होती है और आपका पेट भरा रहता है कैलोरी काउंट को छोड़ कर सिर्फ पोशक्ततों के बैलेंस वाली डाइट लेनी चाहिए रोजाना रिकोर्ड रखना चाहिए जैसे आपने कितना खाया, क्या खाया, कितना पानी पिया और आपने हेल्दी फूड खाया या नहीं सदयों खाते समय इस बात का ध्यान रखें कि आपको आराम आराम से खाना है यदि रिसर्च की माने तो जो लोग जल्दी जल्दी खाते हैं वो लोग मोटे हो जाते हैं इसलिए सदयों आराम आराम से खाना खाएं समय पर करें दिनर और दिन बर फ्रूट्स और वेजिटेबल खाएं दिन में डाइट और शोड़ा जैसी चीजों को खाने से बचें कम से कम मीठे और ओयली चीजों को सेवन करें खाना बनाते समय फैट का जुरूर द्यान रखें खाने में ओयल, बटर, चीज, कृम आधी का कम से कम इस्तेमाल करें रात को दिनर के समय स्नैक्स खाने से बचे रहें रात के खाने में कार्बो हाइट्रेट ने के ब्राबर लेएं दरसल अगर कारबो हाइट्रेट को सुबह-सुबह खाया जाए तो यह एक तरह से आपके शरीर में इंधन का काम करता है लेकिन यही बात रात में लागू नहीं होती है दिनर के बाद कुछ भी न खाएं इस मामले में इमानदार रहें खाने को करें शेयर लंच करते से में अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें यह केलोरी चेक करने का अच्छा तरीका है और रात को भरपूर निंद लें यह भी आपके अच्छे स्वास्था के लिए बहुत ही ज़्यादा जरूरी है तो आश्या है दोस्तों यह वीडियो आपको बहुत पसंदाया होगा इस प्रकार के और भी वीडियो हम आपके लिए लाते रहेंगे झाल